हुआ हेलो फ्रेंड्स प्रेस्टी सब्सक्राइब बर्टन और हिट दी बेल आइकन फॉर मोर सच इजी वीडियो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि NCRT बुक को कैसे सही तरीके से पढ़ा जाए तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको समझ में आजाएं देखिए मैंने एक बायो मॉलीकूल चैप्टर एक ओपन अप किया हुआ है अब आप यहां पर एक चीज़ देख सकते हैं कि हाईलाइटर का यूज किया गया है कलर्स बहुत इंपॉर्टन रोल प्ल करेंगे तो सबसे पहली नजर आपकी जो है उस लाइन पर पड़ेगी जिसकी वज़े साब उसे देखोगे और आपको धीरे-धीरे याद हो जाएगा और अलग-अलग हाईलाइटर का यूज कीजिएगा हर कलर का अपना एक मीनिंग होता है जैसे लाल कलर जो है थोड़ा स इसका यूज करके एक लाइन को अंडरलाइन करके समझ के पढ़िए दूसरा तरीका आपके पास क्या है अगर आप हाईलेटर का बहुत कम इस्तमाल करते हैं तो आपके पास एक ऑप्शन ये भी है कि आप एक छोटा सा साइड में जो जगे खाली होती है न्सी आडी बुक उस जगे पर सारे इंपॉइंट पॉइंट्स लिख दीजे और यदि कुछ क्लास में लेक्चर में आपको नॉर्मल कुछ अडिशन बताया जा रहा है तो आप क्या कीजिए ऐसे छोटे-छोटे चिट बना लिजे और उसमें जो है सारी डिटेल्स जो इस चैप्टर से बाह आप कह सकते हो नीट की इंपॉइंट है उन्हें आप लिख सकते हो मल्टिपल नोट्स आप बना सकते हैं यह यह भी अगर आपको नहीं चमता है तो आप क्या कीजिए कि एक वाइट पेपर जो है बीच-बीच मिस्टिक कर दीजिए जिसके वाज़े से आप सारे डिटेल्स लिख पाओगे तो तीन तरीका है उसमें से कोई भी जो आपको पसंद है आप फॉलू कीजिए एक है हाइलेटर्स का यूज़ कीजिए दूसरा आपके पास है ऐसे चिट्स बना-बना के साइड में स्टिक कर दीजिए ताकि इंपॉर्टन पॉइंट पॉइंट्स आपको निखा गया है या हाइलाइट भी आप यूज़ कर सकते हैं जैसे एक पेपर बीच में लगा के सारे डिटेल्स आप लिख सकते हैं तो मिल करता हूँ दोस्तों कि आपको समझ में आया होगा और थूड़ा बहुत हैल्प मिल जाएगा कि कि किस तरीके साब इंस या डिपको पड़ सकते हैं अगर आइडिया आपको पसंद आगया हो तो लाइक करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करने अगर आप नए हो तो तब तक के लिए मैं सुनिल सर बहुत ही जल नए वीडियो के साथ आओंगा थैंक्यों वेर्यमाच